नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अगर आप ज़ीरो बजट में गार्डनिंग की शुरुआत करना चाहते हैं और कबाड़ से ही जुगाड़ करके ढेरों प्लांट लगाना चाहते हैं तो ये वीडियो खास आपके लिए, क्योंकि मैंने अपने गार्डन में सौ से डेढ़ सौ प्लांट जो है वो विंटर सीजनल प्लांट, जो फ्लावरिंग प्लांट है वो लगाए हुए हैं और सभी मैंने ऐसे कबाड़ में ही लगाए हुए हैं। कबाड़ से मैंने जे मेरे पास प्लास्टिक की कोल्ड ड्रिंक की बोतल या मटके, मटकियाँ जो भी रसोई के, रसोई से जो टूटे फूटे डब्बे प्लास्टिक के निकलते हैं सभी में मैं लगा लेती हूँ। आप देख सकते हैं कितने अच्छे चल रहे हैं, इतने सुंदर फूल आते हैं दोस्तों। अगर आप फूलों के शौकीन हैं और अपने घर गार्डन में ढेरों फूल लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बिल्कुल भी खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से बिल्कुल छोटे छोटे पॉट में जो इस तरह के प्लांट लगा सकते हैं और बहुत बहुत ही अच्छे चलते हैं, काफ़ी अच्छी इसमें फ्लावरिंग होती है। और ऐसा नहीं है कि इसमें सीजनल प्लांट ही चलते हैं, इसमें आप परमानेंट प्लांट भी लगा सकते हैं। मैंने अपने गार्डन में परमानेंट प्लांट भी इस तरह के कबाड़ में लगाए हुए हैं। और ऐसे ही पेंट, हल्का फुल्का पेंट करके थोड़ा सा सुंदर सा डीआईवाई बनाकर मैं ऐसे बोतलों को कट करके इस तरह के सीजनल प्लांट लगाए हुए हैं मैंने। तो दोस्तों कितने अच्छे चल रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा सीजनल प्लांट मैंने लगाए हैं। साल्विया के लगाए हुए हैं, गजेनिया, डॉग्स फ्लावर है, डेंथस है, काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग इनमें हो रही है और बहुत ही सुंदर है ना दोस्तों, बहुत सुंदर लग रहे हैं। तो इस तरह से आप भी अपने गार्डन में इस तरह के बिल्कुल एक भी रुपये खर्च किए बिना आप ढेरों प्लांट लगा सकते हैं और इस तरह के डीआईवाई बनाकर बेकार बोतलों में, बेकार मटकों में, डब्बों में जो भी आपको मिलता है कबाड़, जो भी आपके घर से निकलता है, इस तरह से आप प्लांट लगा सकते हैं और उसमें बहुत ही बढ़िया प्लांट जो चलते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो आप देख सकते हैं इस तरह के टायर मेरे पास पड़े हुए थे बेकार, उसमें मैंने कलर करके पेंट करके इस तरह से मैंने पिटूनिया लगाया हुआ है, काफ़ी सुंदर लग रहा है दोस्तों। ये मटका है, जब मैंने ये लगाए थे ना प्लांट मटके में तो ये प्लांट काफ़ी छोटे थे तो मैंने एक ही में लगा लिया था। मटके मैंने ऐसे आधे तोड़ के लगा दिए क्योंकि ये टूटे हुए थे ऊपर से, पुराने काफ़ी हो गए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इनको यूज़ करूँ और मैंने प्लांट लगा दिए हैं। तो छोटे से छोटे पॉट में मैंने तीन से चार प्लांट लगाए हुए हैं। तो अभी इनका साइज़ बड़ा हो गया है, ग्रोथ हो रही है, फूल आने शुरू हो गए, तो उस मैंने इनको है ना रिपोर्ट करने वाली और उसके लिए मुझे मेरे पास है ना गमले नहीं है दोस्तों। तो आज की वीडियो में मैं इनको है ना दूसरे ऐसे डीआईवाई बनाकर बिल्कुल जो मेरे घर में कबाड़ अभी निकला है उनमें ही मैं लगाऊंगी, क्या निकला है, कैसे लगाऊंगी और क्या क्या ये मैं यूज़ करने वाली दोस्तों, वही आगे मैं शेयर करने वाली हूँ। और हाँ, फ्री का मैं प्लांट स्टैंड भी बनाने वाली हूँ, क्योंकि जो मेरे सारे प्लांट हैं वो नीचे ज़मीन में रखे हुए हैं, छोटे छोटे हैं, थोड़े अच्छा सा भी नहीं लगता। तो क्या क्या मैं यूज़ करने वाली हूँ स्टैंड के लिए भी, प्लांट प्लांटर मैं कैसे बनाऊँगी, किस चीज़ों से बनाऊँगी, वो शेयर करने वाले दोस्तों। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये कुछ कबाड़ मेरे घर से निकला है और इन्हीं में मैं वो प्लांट जो मेरे पास एक्स्ट्रा बने हुए हैं उनमें मैं लगाने वाली हूँ। और ये जो ये थर्माकोल की शीट है दोस्तों, इसका मैं कैसे यूज़ करूँगी वो भी आगे मैं शेयर करने वाली हूँ। ये प्लास्टिक के डब्बे हैं जो कि मेरी ऐसे ही टूटे हुए हैं और उसका छेद काफ़ी बड़ा है तो किस तरह से मैं इसमें प्लांट लगाऊँगी वो भी मैं दिखाऊँगी दोस्तों। और ये कॉर्न का डब्बा था, ये बिल्कुल पुराना हो चुका था, बेकार हो चुका था। छेद मैंने इसमें ऑलरेडी कर लिया है तो इसमें भी मैं एक प्लांट लगाऊँगी, काफ़ी अच्छे चलते हैं। उसमें मैं पेंट नहीं करूँगी, काफ़ी वाइट कलर के काफ़ी अच्छे लगेंगे वैसे भी रखे हुए। और ये थर्माकोल की शीट है दोस्तों, ये जब आप कोई इलेक्ट्रॉनिक का सामान, बड़ा इलेक्ट्रॉनिक का सामान लेते हैं तो उसके साथ ये आती है। मेरे पास ये काफ़ी टाइम से पड़ी हुई थी, ये पूरी थी, लेकिन मेरा बेटा इससे एक दिन खेल रहा था तो एक कोना है ना इसका टूट गया है। उस टाइम मैंने कुछ और सोचा था कि मैं एक बढ़िया सा मिनी गार्डन इसमें बनाऊँगी, तरह तरह की फ्लावरिंग प्लांट लगाऊँगी। तो अब ये टूट गया है तो मुझे अब ये दूसरी तरफ वैसे ही थोड़ा सा यूज़ करना पड़ेगा, कैसे मैं यूज़ करने करूँगी वो मैं आगे मैं बताऊँगी दोस्तों। तो ये है ना बॉक्सेस बने हुए, इसमें एक बॉक्स तो ऐसे ही टूट गया इसका, मेरे बेटा जब इससे खेल रहा था। तो इसमें चारों कोनों पे है ना चार बॉक्सेस बने हुए थे। बॉक्सेस की गहराई काफ़ी है, मतलब तीन से चार इंच के ये होंगे और इसमें ना प्लांट बहुत अच्छे से चलेंगे। और इसमें जो हम फ्लावरिंग प्लांट लगाएंगे किस तरह से लगाएंगे दोस्तों, बहुत ही बढ़िया इसमें फ्लावरिंग प्लांट काफ़ी चलेंगे क्योंकि जो सीजनल प्लांट है उसकी जड़ें काफ़ी फैलती नहीं है, तो ये आराम से चल जाएंगे। फ्लावरिंग काफ़ी अच्छी इनमें होने वाली। तो चाकू की सहायता से मैं इन चारों जो बॉक्सेस बने हुए हैं उनको मैं निकाल लूँगी। तो इनको है ना पेंट कर नहीं करूँगी, पेंट करने की ज़रूरत इसमें बिल्कुल भी नहीं है। तो चारों कोने मैंने निकाल लिए हैं, चारों जो बॉक्सेस बने हुए थे उनको मैंने निकाल लिया है। और इसमें मैं ना मिट्टी भर के और इनको में भी मैं मिट्टी किस तरह से भरूंगी, कैसे क्या करूंगी दोस्तों, क्योंकि इसका छेद काफ़ी बड़ा है और अगर हम वैसे ही डायरेक्ट लगाएंगे तो मिट्टी सारी इसमें से निकल जाएगी पानी देते टाइम। तो इनमें कैसे मैं इस क्या करूँगी, आगे क्या जुगाड़ करने वाली हूँ वही मैं आगे बताने वाली दोस्तों। तो ये जो चार बॉक्सेस बने हुए थे पहले इसमें मैं मिट्टी भर लेती हूँ चारों में, और मिट्टी मैंने बना ली है। मैंने जो मैं किचन वेस्ट से कंपोस्ट तैयार करती हूँ फिफ्टी परसेंट मैंने वो लिया है, फिफ्टी परसेंट मैंने गार्डन सॉइल लिया है और फिफ्टी फिफ्टी करके मैंने मिट्टी तैयार कर ली है। और चारों बॉक्सेस में मैंने ऐसे चारों बॉक्सेस में मैंने मिट्टी भर लूँगी मैं दोस्तों। और फिर जो मेरे पास प्लांटर प्लांट है एक्स्ट्रा उनको मैं लगाऊंगी। और ये है ना इसके लिए मैं कपड़ा यूज़ करूँगी, इसमें मैं कपड़ा बिछाने वाली हूँ। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको मैं काट दूँगी बाद में, और इसके इस तरह से ना मिट्टी बिल्कुल भी निकलेगी, पानी देते देते टाइम भी नहीं निकलेगी। तो इस तरह से तो ये जो एक प्लांट के लिए तो जुगाड़ बन ही गया है, एक प्लांट आराम से चल जाएगा दोस्तों। तो ये कुछ प्लांट है वो मैंने निकाल ली हैं, कुछ कॉस्मोस के है जो, और कभी कुछ ये है जो मेरे पास एक्स्ट्रा जो मैंने एक ही मटके में चार चार लगाए हुए थे, छोटे से छोटे पोट में चार चार लगाए हुए थे, तो उनको भी मैंने निकाल लिया है। और इनमें मैं एक एक करके ना सभी में लगा दूंगी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं छोटे से डब्बे में एक प्लांट लगकर तैयार हो गया है और फ्लावरिंग प्लांट लगा है, काफ़ी अच्छा, पूरी सर्दी भरपूर मात्रा में इसमें फूल खिलने वाले दोस्तों, काफ़ी अच्छे चलने वाले, तो सभी में मैंने लगा दिया है। और आप देख सकते हैं पानी मैंने इसमें दे दिया है, तो आप देख सकते हैं इसमें कितना बढ़िया चलेगा। मतलब अभी तो है जैसे अभी थोड़े डल से लग रहे हैं क्योंकि अभी अभी काफ़ी टाइम से मैंने इनको निकाला हुआ था, तो अभी थोड़ा टाइम बाद ये एक्टिव हो जाएंगे, बिल्कुल अच्छे से हो जाएंगे, स्ट्रेट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम से बढ़िया लग गए हैं। और ये जो था कपड़ा मैंने इस पर बिछाया था वो एक्स्ट्रा मैंने काट लिया है और थोड़ा सा एक्स्ट्रा जो बच गया है उसको मैं अंदर ऐसे मोड़ दूंगी तो अजीब बिल्कुल भी नहीं लगेगा, बहुत ही सुंदर लगेगा।
और इस तरह से ना कबाड़ से जुगाड़ बनकर तैयार हो गया है। प्लांट हमारे लग चुके हैं इस तरह के कबाड़ में और फ्री के ही प्लांटर बनकर तैयार हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये सीजनल फ्लावरिंग प्लांट आराम से लग जाते हैं और इसमें आ, और इस सीट का मैं क्या करने वाली हूँ वो भी आगे मैं शेयर करने वाली हूँ दोस्तों। तो अभी मैं स्टैंड की तैयारी कर रही हूँ, मैं फ्री का ही स्टैंड बनाने वाली हूँ और जो मेरे पास है उसी का मैं बनाने वाली हूँ, क्योंकि कुछ टाइम बाद मैं मार्केट में गई थी तो मैंने जब स्टैंड का रेट पूछा तो काफ़ी हाई था दोस्तों। तो फिर मैंने सोचा जो मेरे पास है उसी से मैं स्टैंड बनाकर बनाती हूँ और उसे ऐसे ही प्लांट मैं उस पर रखती हूँ। तो आप देख सकते हैं ये बड़ा सा पत्थर था मेरे पास, इसकी लंबाई काफ़ी है, चौड़ाई कम है लेकिन लंबाई काफ़ी, तो इस तरह से स्टैंड बनकर तैयार हो गया है। और ये जो शीट है थर्माकोल की शीट मेरे पास पड़ी हुई थी उसका भी मैं स्टैंड बनाने वाली हूँ। मैंने नीचे एक एक ही टाइल्स रखी है, हालांकि दो दो भी रख सकते हैं थोड़ा ऊंचा करने के लिए, लेकिन मैंने एक एक ही रखी है। तो आराम से ये है ना प्लांट इसमें मैं रख सकती हूँ। तो ये जो थर्माकोल के जो मैंने प्लांट बना प्लांटर बनाए थे वो भी मैंने इसी पे रख दिए हैं और उसकी जगह भी मैंने चेंज कर दी है। यहाँ आधे दिन की धूप यहाँ इन प्लांटों को आराम से मिलेगी और आराम से यहाँ पे चलेंगे। तो कुछ मैंने उस पर रख दिए हैं जो थर्माकोल की शीट का जो स्टैंड मैंने बनाया, कुछ इस तरह से पर रख दिया और कुछ मैंने इस पर रख दिया है। और मेरा बेटा इसमें मेरी मदद कर रहा है दोस्तों, क्योंकि प्लांट है ना वो काफ़ी ज़्यादा थे, काफ़ी सारे प्लांट रखे हुए थे छोटे छोटे, तो काफ़ी टाइम मुझे लग रहा था इनको रखने के लिए। और फिर उन्होंने कहा, कहा वो भी फिर मेरे साथ ऐसे ही लग गया। उसे अच्छा लगता है मेरे साथ इस तरह से काम करवाना और मुझे भी अच्छा लगता है कि बच्चा गार्डनिंग करना सीख रहा है, इन चीज़ों में इंटरेस्ट ले रहा है, तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगता है जब वो काम मेरे साथ करवाता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ढेर मैंने इतने सारे प्लांट इनमें रख दिए हैं और फ्री के ही प्लांट स्टैंड बनकर तैयार हो गया। कितना सुंदर लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है, अलग ही लुक निकल कर सामने आ रहा है दोस्तों। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि फ्री की चीज़ें मुझे मिल गई है। फ्री का ही जो स्टैंड काफ़ी मुझे मार्केट में महंगा मिल रहा था इस तरह की चीज़ें रखने के लिए, प्लांट प्लांटर रखने के लिए, तो वो मुझे फ्री में ही मिल गया है घर की ही चीज़ों से जो कबाड़ निकला था। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है। तो मुझे तो बड़ा अच्छा लग रहा है दोस्तों, आपको कैसा लग रहा है आप बताइएगा ज़रूर। और अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट।